वो कभी भी निकलता नहीं है। तो अभिषेक के लिए भी यही था कि स्टार्ट टू एंड उसने जो रिलेशन में आया, जो प्यार का मतलब सीखा, वो ईशा से सीखा एंड वो उसी के साथ रहा। बट then कुछ झूठ ऐसे होते हैं या कुछ चीज़ें छुपाना ऐसा होता है जो लाइफ टाइम चलता रहता है और एक, एक लड़की का नेचर होता है या एक अंडरडॉग टाइप से था। बट अभी जो मैं देख रहा हूँ, जिस समर्थ को मैं देख रहा हूँ, मुझे नहीं पता क्या रीज़न है उस चीज़ का।
Hello, welcome to Telly Masala. मैं हूं फैजान और मेरे साथ में है इस वक्त वो इंसान जो अभिषेक को बहुत करीब से जानते हैं, जो अभिषेक को बहुत सपोर्ट कर रहे हैं बाहर से बैठे बैठे, उनके बहुत क्लोज फ्रेंड हैं ये। इनको वैसे किसी इंट्रोडक्शन की ज़रूरत है नहीं, ये है कशिश, रोडीज़ के विनर, और इस सिलसिला में तो आप इनका चार्म देख ही चुके हो वैसे। और ये भाई कैसे हैं आप?
आ, बहुत बढ़िया है, बहुत बढ़िया है और thanks for having me here. And Abhishek को बहुत ज़्यादा सपोर्ट भी कर रहे हैं एंड बहुत मज़ा भी आ रहा है। इवन मैं uh, इतना ज़्यादा बिग बॉस फॉलो करता नहीं हूँ हर बार, बट क्योंकि इस बार अभिषेक गया हुआ है तो इस वजह से मैं प्रॉप मतलब मैं इंतज़ार करता हूँ कि कब एपिसोड आ रहा है और मैं दिन में कितना भी काम करके आऊँ, रात को पहले एपिसोड देखता हूँ, उसके बाद ही नींद आती है मेरे को।
क्या बातें हुई थी अभिषेक से जाने से पहले और अभिषेक का क्या रिएक्शन था जब आपने अ, उन्होंने आपको बताया कि यार कि भाई मैं बिग बॉस के अंदर जा रहा हूँ, क्योंकि क्लोज बॉन्ड है, जब दोस्त है तो ये सारी बातें चलती हैं भाई एक दूसरे प्रोजेक्ट्स के बारे में तो शेयर वो चलता रहता है कि मैं ये करके आ रहा हूँ आज, यहाँ पे ये है वो है। आपका क्या रिएक्शन था और क्या एडवाइस आपने उनको दी?
तो जैसे मैं अपना स्प्लिट्स भी करके आया था तो अभिषेक मुझे मिला तो बोला क्या कशिश भाई क्या गेम खेला है, ये है वो है, बहुत अच्छा करा आपने, बहुत अच्छी पर्सनैलिटी दिखाई। तो कभी भी सोचा नहीं था, क्योंकि मैं भी सोच रहा था कि शायद मैं भी बिग बॉस में जाऊँ इस बार, तो हमारी बात हो रही थी इस बारे में भी। एंड जब उसका फाइनल हुआ, उसको कॉल आया तो मैं बहुत खुश हुआ पहले तो। फिर उसने मुझसे पूछा कि कशिश भाई क्या करूँ, कैसे करूँ। तो जितना मैं अभिषेक को जानता था ना, अभिषेक को मैंने एक ही एडवाइस दी थी। अभिषेक को मैंने बोला था कि अभिषेक तू जैसा है ना, तू एग्जैक्टली अगर सेम रहेगा ना, कुछ चेंज नहीं करेगा अपने अंदर, तो तू बेस्ट है, तो तू जीत के आ जाएगा इस शो को। और अब तक जितना मैं शो देख रहा हूँ वो बिल्कुल वैसा ही है जैसा वो बाहर होता है, बिल्कुल एग्जैक्टली वैसा ही बिहेव कर रहा है, एग्जैक्टली वही चीज़ें कर रहा है, वही इमोशंस हैं, वही सारी चीज़ें हैं। तो इसलिए ज़्यादा भी मज़ा आ रहा है क्योंकि बंदा रियल है।
और उसकी अगर हम बात कहूँ तो इस वक्त जो अ, अभिषेक जो है काफ़ी अप्स एंड डाउन से गुजर रहे हैं, काफ़ी उतार चढ़ाव चल रहे हैं उनकी लाइफ में, वो देखने के बाद में क्या रिएक्शन होता है जब बार बार अभिषेक रोते हैं या अपनी बातें को समझाने की कोशिश करते हो अपने प्यार को, उस पर क्या कहना है आपका?
देखो मैं ना बहुत ज़्यादा रिलेट करता हूँ अभिषेक से, चाहे वो उसका ज़ीरो से उठ के जैसे वो आया है, मैं भी बहुत ही ज़ीरो से आया हूँ, मुझे भी कोई नहीं जानता था इस इंडस्ट्री में और वो भी वैसे ही आया है। एंड जहाँ बात आती है प्यार करने की, तो मैं भी वैसा ही प्यार करता हूँ कि मुझे नहीं पता मॉडर्न एरा में क्या प्यार की डेफिनेशन है। आजकल हम देखते रहते हैं अलग अलग शोज़ में अलग अलग सेलिब्रिटीज़ आके अलग ही डेफिनेशन दे रहे होते हैं प्यार की, शादी की। बट जिस जगह से हम आते हैं वहाँ पे मतलब ये होता है कि अगर मैंने किसी लड़की से शादी करी है तो हंड्रेड परसेंट मैं उसका और हंड्रेड परसेंट वो मेरी है। फिर हम ये नहीं देख सकते हैं कि ना तो हम कहीं और जाएंगे ना वो कहीं और जाए। तो अभिषेक की भी वही थॉट प्रोसेस है एंड जो कि मैं बिल्कुल गलत नहीं मानता हूँ, मैं बिल्कुल सही मानता हूँ। और अभी वो जिस जगह से जा रहा है, जो चीज़ें उसके साथ में हो रही है, मैं शायद और ज़्यादा फ्रस्ट्रेट हो जाता उस सिचुएशन में। अगर मैं अपनी एक्स को जिससे मैं सच में प्यार करता हूँ इतना, उसको मैं देखता किसी और के साथ में, तो नो डाउट वो बहुत ही ज़्यादा मेंटली एग्जॉस्टेड भी हो चुका है एंड बहुत बुरा भी लगता है उसके लिए कि यार ये चीज़ें ऐसे ना हो कभी किसी के साथ भी कि वो अपने सामने अपनी गर्लफ्रेंड एक्स को देखे किसी और लड़के के साथ में।
बट लेकिन भाई ये जिस तरीके से उन्होंने बोल, बोला है और ईशा ने भी बोला है कई बार कि ये मुझे बहुत सारी चीज़ें बोला करता था, ये पॉजिटिव बहुत हुआ करता था, वो कितना सही और गलत कितना आप मानते हैं अगर मैं आपकी बात कहूँ तो? क्या प्यार में इतना पॉजिटिव होना ज़रूरी है भाई?
देखो हर लड़ देखो हर लड़का पॉजिटिव होता है। मैं यहाँ पे जो ऑडियंस मुझे दे
क्योंकि उन्होंने उन्होंने ये बोला है कि एक टाइम पे इवन मेरी समर्थ से मेरी बात हुई तो समर्थ क्या कहता है कि यार कि उसकी वजह से शूटिंग में प्रॉब्लम आया करती थी और शो उसने छोड़ा नहीं है, शो से उसको निकाला गया है।
अब देखो ये सब चीज़ें तो सबके बोलना है, अब तो वो तो जो हुआ एग्जैक्टली वो तो उनको ही पता है, शो वालों को पता है, उस चीज़ में तो मैं भी कुछ नहीं बोल सकता हूँ। बट then जो चीज़ें मुझे पता है वो ये है कि अगर मेरी गर्लफ्रेंड जिससे मैं अपना फ्यूचर देखता हूँ, जिसको मैं शा, शादी करना चाहता हूँ जिसके साथ में, वो अगर कुछ गलत कर रही है या उसके साथ में कोई लड़का गलत कर रहा है तो हंड्रेड परसेंट मैं स्टैंड लूँगा। एंड अगर मेरे साथ में कोई गलत कर रहा है तो मैं ये भी चाहूँगा कि वो मेरे लिए स्टैंड ले। और ये सब चीज़ें अगर हो रही थी तो गलत नहीं हो रही थी एंड कुछ ना कुछ ऐसा हुआ था, हुआ है वहाँ पे जिसकी वजह से चीज़ें डेवलप हुई हैं। ईशा ने कुछ चीज़ें बोली उसको जो शायद उसको बाद में पता चला कि झूठ थी, एंड then वो काफ़ी चीज़ें अंदर रखता रहा एंड पाइल अप होती रही एंड एक बार में आउटबर्स्ट हुआ एंड हो जाता है आउटबर्स्ट और बहुतों का होता है। मैं वॉयलेंस के साथ नहीं हूँ, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि वॉयलेंस करना सही है, बट then outburst होता है जिसके अंदर इंसान लड़ता है आपस में। अगर हम इक्वालिटी की बात करते हैं जहाँ पे, वहाँ पे हम ये बोलते हैं अगर लड़की गुस्सा कर रही है, गाली दे रही है तो लड़का भी करेगा वो चीज़, या तो फिर इक्वालिटी की बात करें नहीं हम, क्योंकि इक्वालिटी का मतलब इक्वालिटी ही है। फिर फिर ये चीज़ नहीं है कि मैं हर चीज़ में इक्वल हूँ बट हाँ वैसे मैं सॉफ्ट हूँ, वैसे मैं स्ट्रांग नहीं हूँ। तो जहाँ पे इक्वालिटी की बात है वहाँ ये है, और अगर गलत करोगे तो गलत सुनोगे भी। तो ये सब चीज़ें हुई हैं, जो चीज़ें पास्ट में वो दोनों रिलेशन में थे, डेट कर रहे थे, एक दूसरे के साथ में थे, नहीं पसंद आई चीज़ें, नहीं हुई, आगे नहीं बढ़ी। बट अभी जो सम, समर्थ बोल भी रहा है कि मैं आ, तू लड़की की इज्जत नहीं करता है, तो ये नहीं करता है। अभी लास्ट एपिसोड में वो आ, मानसी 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 कोई एक लड़की आई है, नहीं मानसवी, हाँ मानसवी के साथ में कैसा बिहेव कर रहा था जब वो किचन में थी कि तूने खाना ऐसे कैसे बना दिया, खाने के ऊपर ऐसी चीज़ें कर रहा था।
मानस
उसके बाद में पॉजेसिव होने की बात आई, जब अभिषेक जाके ईशा से बात करता है तो वो बार बार बीच में उठ के आ जाता है समर्थ कि तूने ईशा को कैसे बोला, वो भी तो पॉजेसिव हो रहा है। जो चीज़ें वो सामर्थ्य बोल भी रहा है अभिषेक के लिए, वो चीज़ें भी वो खुद वही चीज़ें कर रहा है। तो एग्जैक्टली हर लड़के का नेचर यही होता ही है, हर लड़का ये चीज़ करता ही है, बस वो दिखाने का तरीका है कि तुमने ऐसा करा, तुमने ऐसा करा। कल को जब अगर ईशा का और समर्थ के बीच में कुछ डिफरेंसेस ना आए, बट अगर आते हैं तो सेम चीज़ समर्थ भी बोलेगा कि तू मूव ऑन कैसे कर गई इतनी जल्दी। अभी वो बोल रहा है कि वो भी एक दिन में मूव ऑन करे, कल को वो बोल दिया, अ, समर्थ भाई मैं अभिषेक के साथ में हूँ, फिर वो समर्थ को तो लगा भाई मूव ऑन कैसे कर गई तू, अभी तो, तो मेरे साथ थी।
बट भाई लेकिन ये रिलेशनशिप जो भी था ये ये आपके लिए थोड़ा कंफ्यूजिंग नहीं लगा? क्योंकि जो पहले चल रहा था, क्योंकि पहले अभिषेक आए, अभिषेक की एंट्री हुई, फिर अभिषेक ने ईशा को कुछ बोला, फिर वहाँ पे दोनों की फिर लड़ाई झगड़े हुए स्टेज पे, स्टेज पे लड़ाई झगड़े होने के बाद में दोनों अंदर जाते हैं, अंदर दोनों जाने के बाद फिर दोनों एक हो जाते हैं। फिर बिग बॉस ने उनको मना किया ईशा को कि अब तुम अभिषेक के पास से मत जाओ, ईशा फिर भी वहाँ पे बार बार जाती हैं और फिर उसके बाद में उनकी बॉयफ्रेंड की एंट्री होती है, जो पहले वो मना करती हैं फिर बाद में वो जो कि वो एक्सेप्ट कर लेती हैं। पब्लिक के लिए भाई ये बहुत ज़्यादा कंफ्यूजिंग है। बतौर फ्रेंड आप कैसे देखते हैं इन सारी चीज़ों, इस पूरे सिचुएशन को?
देखो अब लड़कों का क्या होता है ना, जब लड़के हम जैसे लड़के होते हैं और हम किसी से प्यार करते हैं, अगर क-, हमारे हमने किसी से प्यार किया है कभी भी, क्योंकि मेरे साथ भी ऐसे है कि मैंने भी लाइफ में किसी एक के एक को ही प्यार किया है, उसने भी लाइफ में ना एक ही से प्यार किया है, एंड उसके लिए भी यही है कि मतलब अगर एक है तो ये मेरी है, और वो जो सॉफ्ट कॉर्नर बन जाता है ना हार्ट में, वो कभी भी निकलता नहीं है। तो अभिषेक के लिए भी यही था कि स्टार्ट टू एंड उसने जो रिलेशन में आया, जो प्यार का मतलब सीखा वो ईशा से सीखा, एंड वो उसी के साथ रहा। जब घर के अंदर वो आया, ऑब्वियसली स्टेज, स्टेज पे जब वो था तो ऑब्वियसली उसके माइंड में बहुत सारे क्वेश्चन थे जो पूरे एक साल में वो आंसर नहीं हुए थे, तो लड़ाइयाँ हुई ऑब्वियसली वहाँ पे। बट then जब अंदर गए एंड then अंदर जा, जाके बात करनी स्टार्ट हुई, तो धीरे धीरे वो सॉफ्ट कॉर्नर और ज़्यादा साथ में होना स्टार्ट हुआ, और ईशा की तरफ से भी वो चीज़ें हुई, क्योंकि कहीं ना कहीं ईशा भी जब नई नई आई थी इस इंडस्ट्री में तो ईशा का भी बॉयफ्रेंड अभिषेक ही था, और जितना टाइम उन्होंने साथ में स्पेंड किया है, जितने इमोशनल, अ, चीज़ें उन्होंने स्पेंड की, बिकॉज अभिषेक अपने घर से लड़ाई करके आया था उस टाइम पे, अभिषेक के पेरेंट्स ने उतना सपोर्ट नहीं किया था स्टार्टिंग में, नहीं करते हैं इस इंडस्ट्री में लोग सपोर्ट इतना जल्दी, तो उस टाइम पे अभिषेक का इमोशनल सपोर्ट सिर्फ ईशा थी, तो ईशा के ऊपर उसने अपना हंड्रेड परसेंट डाला था, एंड ईशा भी कनेक्टेड थी उससे उतना ज़्यादा। तो घर में जाने के बाद जब आप एक छत के नीचे रहते हो, आप पूरे चौबीस घंटे एक साथ स्पेंड कर रहे हो और आप किसी को और नहीं जानते हो उतना ज़्यादा, तो उतना इमोशनल, अ, इमोशंस आ ही जाते हैं आपस में, और वो सारी यादें वापस आ ही जाती हैं। बट देन उन्होंने कोई एक लिमिट क्रॉस नहीं करी, वो साथ में थे, इमोशनली साथ में थे, ऐसा फिजिकली कुछ ऐसा साथ में नहीं थे, एंड ना ही ऐसी कोई बातें हो रही थी जिन बातों से लगे कि मतलब वो साथ में वापस आ रहे हैं, but as a good friends वो दोनों साथ में थे, जो कि अच्छा चल रहा था उस टाइम तक। बट देन जब तक हमें ये नहीं पता था कि ईशा का एक्चुअल में कोई बाहर बॉयफ्रेंड है, अब अगर उसका एक्चुअल में बाहर कोई बॉयफ्रेंड था तब वो चीज़ ईशा के प्रोस्पेक्टिव से गलत हो जाती है, बट अभिषेक को तो पता ही नहीं था वो सब चीज़ें। तो आई थिंक, uh, कहीं ना कहीं ईशा को समझना चाहिए था ये चीज़ कि बाहर कोई ना कोई उसका वेट कर रहा है या कोई चीज़ है, तो उसको एक डिस्टेंस रखना चाहिए था, उसको नहीं वो उम्मीद देनी चाहिए थी अभिषेक को कि अगर मैं, मैं भी तुझसे बात कर रही हूँ, मैं भी तुझे सपोर्ट कर रही हूँ। तो ईशा का कहीं ना कहीं ये फॉल्ट है इस केस में।
क्या ईशा से आपकी मुलाकात हुई बिग बॉस जाने से पहले या कभी उससे पहले, या अभिषेक के थ्रू कभी आप दोनों मिले? कभी
नहीं, ईशा से तो मैं कभी नहीं मिला, कभी मिला नहीं।
कभी मुलाकात नहीं हुई?
बस अभिषेक ने ही जो जो चीज़ें बताई हैं पहले, वही सब चीज़ें मुझे पता है। जो जो आ, क्योंकि वो काफ़ी बार आ, मेरी उसकी भी एक दो बार लड़ाइयाँ हो गई थी वैसे ही, क्योंकि वो इम्पल्सिव है इमोशनली।
मतलब रियल में भी बंदा वैसे ही है जैसा हम बिग बॉस में देख रहे हैं उसको।
मतलब वो ऐसी बात पे बुरा मान जाएगा कि आपने अभी माइक यहाँ को पकड़ा, थोड़ा सही करो। कशिश भाई मैंने कितनी बार बोला है आपको कि आप ऐसे करो, आप ऐसे करो, आप ऐसे क्यों नहीं पकड़ते हो? तो वो इस बात पे भी लड़ाई कर लेगा और मुझे ऐसा लगेगा ये बार लड़ाई हो चुकी है अब हमारी, बट उसके दो मिनट बाद ही हाँ मतलब उसके दो मिनट बाद आती है, अरे कशिश भाई कुछ खाओगे, चलो चलते हैं।
मतलब बिग बॉस बाहर चल रहा था।
मैंने कहा अभी तो लड़ाई हुई थी हमारी। तो वो ऐसा है कि उसका मतलब ये कि अगर उसको मन में कोई बात आती है तो वो बोल देता है मुंह फट होके, और वो इज्जत से बात कर लेता है कि ऐसे ऐसे बात करेगा कि कशिश भाई ऐसा ऐसा है। तो यार ये लड़ाई लड़ाई हुई थी या नहीं हुई?
तो स्टार्टिंग स्टार्टिंग थोड़ा वेट नहीं लगा यार कि मतलब भाई तू क्या सोच रहा है, तेरे दिमाग में चल क्या रहा है, तू मानता क्या है, भाई मानता है कि नहीं मानता है, दोस्त मानता है कि नहीं मानता है, कभी तू लड़ लेता है, कभी तू फिर पास में आ जाता है, उस पर क्या कहना है?
नहीं वो क्या ना कि हर ग्रुप में ना, जैसे हमारा पहले भी कॉलेज में एक ग्रुप था, मेरा एक दोस्त ऐसा पहले भी था, तो हर ग्रुप में एक लड़का ऐसा होता है जिसको ना छोटी छोटी बातें बहुत इफेक्ट करती है, तो हमें ध्यान रखना पड़ता है उन लोगों का कि इनके साथ में मजाक नहीं करना है, इनके साथ एक बना के रख, ये बुरा मान जाएगा।
ये बुरा मान जाएगा
तो अभिषेक का भी यही सीन था कि वो बहुत जल्दी जल्दी बुरा मान जाता था, बट then बुरा मानने के बाद मुझे पता है कि अगर इसको लगेगा नॉर्मल अपने आके बात भी कर लेगा, ऐसा कुछ मनाने की ज़रूरत नहीं है इसको कि पीछे जाने की, तो वो समझ आ गया, दिल का साफ इंसान है।
भाई। ईशा से तो मुलाकात हुई, लेकिन कभी यारी दोस्ती में लड़के ऐसा करते हैं कि किसी का पैचअप करवा दो या उससे बात करवा दो, आपने कभी कोशिश नहीं की कि दोनों की मिसअंडरस्टैंडिंग जो भी है या दोनों का पैचअप कराया जाए, क्योंकि जो अभिषेक जो है वो ऑलरेडी प्यार में है, वो मूव ऑन नहीं कर पा रहा है, और उसने ऐसा बोला भी है कहीं ना कहीं मैं डिप्रेशन में चला गया था उस वक्त जब मेरा ब्रेकअप हुआ।
नहीं, मैंने हमेशा से यही बोला, क्योंकि मुझे जो जो चीज़ें पता चली ईशा के बारे में, जो जो चीज़ें उसने मुझे बताई थी, तो मैं कभी चाहता नहीं था कि अभिषेक वापस जाए उसके साथ में, क्योंकि क्या होता है ना कि कुछ लड़कियां ऐसी होती हैं जो डायरेक्टली कुछ गलत नहीं कर रही हैं। मैं ऐसा ये नहीं बोल रहा हूँ कि वो कोई कैरेक्टर गलत है उसका या ऐसा कुछ है, बट then कुछ झूठ ऐसे होते हैं या कुछ चीज़ें छुपाना ऐसा होता है जो लाइफ टाइम चलता रहता है, और एक, एक लड़की का नेचर होता है या एक इंसान का नेचर होता है, लड़की का भी नहीं बोलूँगा, लड़की का भी हो सकता है। तो उस केस में क्या होता है कि आप अगर साथ में चले भी जाओ ना तो बाद में जाके वही सेम चीज़ रिपीट होंगी। तो इसलिए मैं तो हमेशा बोलता था कि यार कोई अच्छी लड़की ढूंढ, तू बहुत अच्छा लड़का है और अब तो बहुत अच्छा काम भी कर रहा है, गाड़ियाँ भी हैं, सब कुछ है, पैसा है, तेरे को कौन लड़की नहीं मिलेगी अब, खुद से सेल्फ मेड है अब तो वो। तो मैं तो चाहता था कोई अच्छी और अच्छी लड़की मिल जाए उसको।
समर्थ को भी बहुत क्लोजली आप जानते हैं, शो किया हुआ है आप दोनों ने एक साथ में, इस सिलसिला में दोनों साथ में नजर आए हैं, उस पर क्या कहेंगे? क्या समर्थ वैसे ही हैं जैसे वो डिस्प्ले पे स्क्रीन पर नजर आ रहे हैं कि उनकी कुछ एक अलग पर्सनालिटी है?
यह समर्थ है ना बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट इंसान है मतलब। और अगर मैं इस शो को हटाकर सिर्फ स्प्लिट्स की बात करता हूँ कि जो समर्थ को मैं जानता था, तो समर्थ बहुत ही सॉफ्ट इंसान है। मुझे वो बहुत ही अच्छा इंसान लगा था, बहुत ही प्यारा इंसान लगा था, जिसको आप जैसे होता है ना कि एक हाँ एक दोस्त रख सकते हो आप, अच्छे से बात करने वाला। एंड कैमरा के सामने ना कई बार जैसे रियलिटी शो में ना इंसान ना डर जाता, तो वो डर जाता था, कांपता था कई बारी उसका। और कई बार ऐसा होता था मुझसे आके पूछता था कशिश भाई क्या करूँ अब मैं, इसमें मुझे अब समझ नहीं आ रहा, अब शो में क्या करना चाहिए, आज मुझे बचा लेना। तो वो बहुत ही ऐसा अंडरडॉग टाइप से था। बट अभी जो मैं देख रहा हूँ, जिस समर्थ को मैं देख रहा हूँ, मुझे नहीं पता क्या रीज़न है उस चीज़ का, बट अभी समर्थ मुझे ऐसा लग रहा है कि कुछ स्क्रिप्ट लिख कर आया है प्रॉपर कि मुझे ऐसा बोलना है, ये करना है, किसी ने उसको सिखा कर भेजा है, टीम ने सिखा कर भेजा है उसको, या घर पे किसी ने सिखा कर भेजा है, दोस्तों ने सिखा के भेजा है, जिस वजह से वो इतना अग्रेसिवली कर रहा है। बट समर्थ इतना अग्रेसिव है ही नहीं। उस मतलब एक इंसान होता है ना जो डरता है, वो इतना अग्रेसिव हो ही नहीं सकता, तो वो उस उन लोगों में से आता है।
बट लेकिन ऐसा भी तो हो सकता है भाई कि अब ये जो है ज़्यादा भरा बैठा हुआ है, ज़्यादा नाराज़ है अभिषेक से, क्योंकि जब मेरी से समर से मेरी बात हुई थी तो उसने मुझे ये बोला कि मुझे अभिषेक से कोई प्रॉब्लम नहीं है, मुझे प्रॉब्लम ईशा से है। जब वो इतने सारे उसने इल्ज़ाम लगाए, उसने बोला कि यार कि उसने मुझे मारा है, गाड़ी से फेंकने की धमकियाँ देता है, बोलता है कि तुम्हारा चेहरा जला दूंगा, इस तरीके की सारी चीज़ें हैं, तुमने फ़ोटो अपलोड करी तो क्यों कर दी, इसको डिलीट करो। और वो बंदा एक दिन तुम्हारे सामने आता है और एक दिन में तुमने उसे माफ़ कर दिया। उसने मुझसे ये सारी चीज़ें बोली हैं।
देखो अगर स, अगर आप जो बात बोलो कि समर्थ को अभिषेक से या ईशा से गुस्सा है सिर्फ, और वो ऐसा इंसान नहीं है, तो वो मानसा से आ, ऐसे बात नहीं करता, मानसवी मानस मानसवी से ऐसे बात नहीं करता, वो सबसे ही उतने अग्रेशन में बात कर रहा है।
मानस भी मानस।
क्या होता है ना, जब आप एक शो कर लेते हो और आप उस शो को देख लेते हो ना, तो आपको लगता है कि अगर आप लड़ाई करोगे ना तो आप दिखोगे, और उस दिखने के चक्कर में ना आपको लग, लगता है कि ऐसे मैं दिख सकता हूँ और ऐसे मैं सही हो जाऊँगा। बट क्या होता है ना, हम ऑडियंस शायद जो चीज़ देख रहे हैं वो देख ही रहे हैं, बट जो घर के अंदर है ना वो एक्चुअल में फील कर रहे हैं। अभी जब दोबारा से नॉमिनेशन हुआ तो सब किसी ने भी अभिषेक का नाम नहीं लिया, सबने समर्थ का और ईशा का नाम लिया। तो अंदर भी सबको पता है कि कौन सही है कौन गलत है, अंदर भी सबको समझ आ रहा है कि अभिषेक जैसा
बट भाई लेकिन एक ये भी तो रीज़न हो सकता है कि आ, समर जो है उनकी नई एंट्री हुई है और काफ़ी एक अलग से जब घर एक एकदम अलग दायरे में चल रहा था, एक अलग नोट पे चल रहा था, तब जाके उस वक्त उनकी एंट्री हुई है और अभिषेक ने कहीं ना कहीं सबसे बॉन्ड पहले से बना लिया था, इस वक्त इस वजह से उनको नॉमिनेट ना किया गया, ये भी तो पॉसिबिलिटीज़ है।
बट वो तो ईशा के केस में भी होता है ना, ईशा ने भी तो बॉन्ड बनाया था और ईशा भी तो कुछ ऐसा कर नहीं रही है जिसकी वजह से उसको नॉमिनेट किया जाए कि मतलब ऐसा कुछ उसने पर्टिकुलरली किसी को जाके हार्म किया है या गलत बोला है। वो जो चीज़ देख रहे हैं सिनेरियो, उन्होंने आ, आ, बोला भी यही है नॉमिनेट करते हुए कि उनको जो भी चीज़ें लग रही हैं समर्थ की वो एक्टिंग ही लग रही थी, क्योंकि सब आप हाँ बोला कि आप ओवर एक्टिंग कर,
इवन ये बात बिग बॉस ने भी बोली है कई बार, जब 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 अनुराग जब नॉमिनेट कर रहे थे उस वक्त उन्होंने बोला है कि भाई तो आपको ओवर एक्टिंग पसंद है,
हाँ तो उस टाइम वो बोली और वो चीज़ दिख
और मुनावर ने भी ये चीज़ बोली हुई है कि यार कि ये बंदा कह सही रहा है, बातें सही कर रहा है, लेकिन ओवर एक्टिंग बहुत कर रहा है।
ओवर एक्टिंग बहुत ज़्यादा कर रहा है। अब क्या होता है ना, जब आप इतने टाइम से सीरियल टीवी कर रहे होते हो ना, तो आपको बहुत स्क्रिप्ट में रहना और वो लाउड रिएक्शंस देना ना, वो टीवी में ऐसा ही होता है कि आप लाउड रिएक्शंस देने होते हैं, तो वो वही चीज़ को फॉलो कर रहा है। बट क्या है ना, वहाँ पे वाइड एंगल है, वो आप जो क्लोज में आपको काटना है वो आप वाइड में कटवा रहे हो, तो थोड़ा सा ना दिक्कत हो रही है, तो वो वाली चीज़ हो रही है। एंड then <coughs> इंसान को ना आती समझ नहीं आता है क्या क्या करूँ, तो आती चिल्लाना, ये करना वो करना। एंड मुझे सबसे सबसे गलत बात, बट आप एक खुद सोच के देखो, सबसे गलत बात तो उसकी यही थी जब उसने ये बोला कि अभिषेक ने ये ये चीज़ें बोली हैं, ये ये चीज़ें करी हैं एक लड़की के बारे में, एक लड़की की रिस्पेक्ट नहीं करता है तू।
नहीं भाई, लेकिन रियलिटी शो का एक्सपीरियंस तो है उसके पास में।
जब वो शो में आया उसने आते ही ये बोला सबसे बड़ी झूठी है ये, सबसे बड़ी ये है वो है, उसने कहाँ रिस्पेक्ट कर ली। अगर ईशा दिमाग से सोचेगी तो अभिषेक ने अब तक उसके बारे में एक भी गलत चीज़ नहीं बोली। ऑब्वियसली बात है उनकी लड़ाइयाँ होती थी, तो मैं ये नहीं कह रहा हूँ चलो ठीक है ऑडियंस के अकॉर्डिंगली या फिर ईशा के अकॉर्डिंगली या जो भी सोच रहा है, हो सकता है कि सेवेंटी थर्टी हो, सेवेंटी परसेंट अभिषेक गलत हो, थर्टी परसेंट ईशा गलत होगी, थर्टी परसेंट तो होगी, थर्टी परसेंट वाली बातें भी अभिषेक ने नहीं बोली हैं, जो कि समर्थ ने आते ही पहले दस मिनट में ही इतना सब कुछ बुराइयां कर दी ईशा की, जिसके साथ में वो इतनी अच्छी है। तो आप समझ सकते हो कि रिस्पेक्ट कौन नहीं कर रहा है लड़की की।
बट लेकिन क्या रीजंस रहे होंगे कशिश, आपको क्या लगता है कि यार कि जब वो आ रहा है, बॉयफ्रेंड आ रहा है और बॉयफ्रेंड को उन्होंने पहचानने से मना कर दिया, you are not my boyfriend, I am not dating you.
देखो मुझे क्या लगता है ना कि आजकल ना
आप होते उस जगह तो क्या करते?
मैं क्या करता अगर मैं वो बॉयफ्रेंड होता,
जो वो वाले बॉयफ्रेंड होते कि जब बॉयफ्रेंड अंदर जा रहा है गर्लफ्रेंड के सामने कि उसने साफ मना कर दिया कि यार तू क्या बोल कर आ गया ये।
यार मैं क्या करता, मैं तो मतलब चुल्लू भर पानी में डूब जाता ऐसे टाइम पे। मैं तो कहता बिग बॉस दरवाज़ा खोलो मैं जा रहा हूँ वापस। अब क्या होता है ना, देखो मुझे ऐसा लगता है कि वो लोग बाहर से ना पहले,
इवन अभिषेक ने भी ना, मुझे यहाँ तक मुझे याद है कि वो बाथरूम में जाता है और ईशा के कान में बोलता है कि तू एक्सेप्ट कर ले, तू कर ले एक्सेप्ट।
क्योंकि उड़ारियों के पूरे सेट को पता ही था कि वो और समर्थ डेट कर रहे हैं और अभिषेक को उन्होंने बताया था, बट ऑब्वियसली जब, जब तक ईशा खुद से अपने मुंह से नहीं बोल देगी तब तक अभिषेक मानेगा नहीं उस चीज़ को। एंड uh, मुझे ऐसा लगता है कि ये दोनों बाहर से डिसाइड करके आए होंगे ईशा और uh, समर्थ कि हम आएंगे अगर साथ में तो हम फ्रेंड फ्रेंड बोलेंगे, एंड फ्रेंड बोल के बाद में धीरे धीरे लव एंगल दिखाएंगे, एंड लव एंगल दिखा के शो में बहुत ज़्यादा टीआरपी मिलेगी और आखिरी में गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड बन जाएंगे और हम गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड ही बन जाएंगे ऑफिशियली, और एक हमारे पास uh, मुद्दा भी हो जाएगा। बट then समर्थ जब आया तो समर्थ को बोला, बिग बॉस ने बोला होगा कि तुम तुम्हारी एंट्री तभी देंगे हम तुम्हें जब तुम बोलो मानोगे कि हाँ तुम बॉयफ्रेंड हो। तो अब समर्थ फंस गया, तो समर्थ को मानना पड़ा कि भाई अब तो जाना है, इतना बड़ा शो मिल रहा है तो फिर कंट्रोवर्सी के अंदर तो घुसना ही पड़ेगा, नहीं तो समर्थ को बुलाते क्यों। तो इसलिए समर्थ की एंट्री इस वजह से हुई कि वो बॉयफ्रेंड है, और वहाँ जाके अब ईशा ने तो प्लान कुछ और किया था, ईशा के प्लान के लग गए।
तो यही चीज़ हुई। अब ईशा यही कोशिश कर रही थी कि समर्थ बोले नहीं नहीं मैं तो मजाक कर रहा हूँ।
मतलब ईशा ने ये पूरी कोशिश की है कि भाई ये बात जितनी छुपाई जा सके उतना हम छुपा लें, इसको कवर अप दे दें।
हाँ, और फिर सब लोग बोलते हैं कि ये तो उन्नीस साल की है। <laughs> अब बताओ आप, इतना दिमाग लगा लिया एक उन्नीस साल की लड़की ने, पर जब बात आती है अच्छे अच्छे और डिसीजंस की तब ये उन्नीस साल की है, बट जब दिमाग लगाना है तो दिमाग लगाएंगे हम पचास साल वाला, तब नहीं बोलते कि तुमने इतना दिमाग कैसे लगा लिया। तो दिमाग तो हर एक में है आजकल, सब लोग लगा रहे हैं, चाहे वो उन्नीस का हो, अठारह का हो, सत्रह का हो, सबके पास दिमाग है आजकल।
अब इन दिनों मुझे आ, हम सबको मतलब सारी ऑडियंस को खानजादी के साथ में बॉन्ड बनते हुए नजर आ रहा है अभिषेक का, उस पर क्या कहेंगे आप?
ये मैं तो ये बोला था खानजादी बहुत क्यूट है।
और बीच में विकी भैया ने भी विकी भैया ने भी कुछ उनको एडवाइस दी थी कि भाई मानसवी आई है थोड़ा वहाँ पे ध्यान दे।
नहीं, मैं वही कह रहा था, मैं आज भी बात कर रहा था, मैं अगर अभिषेक खानजादी के साथ जा रहे हैं, मतलब अच्छी क्यूट है, बहुत अच्छी, बट मैं सोच रहा था कि मैं, मैं खानजादी को देख रहा था, मैं, मैं खानजादी तो मुझे क्यूट लग रही थी, पर अभिषेक अब तो मतलब भाभी हो जाएंगी, फिर दिक्कत हो जाएगी ये तो। बट ठीक है, मतलब अच्छी बात है, अच्छी लड़की है एंड टैलेंटेड भी बहुत ज़्यादा है खानजादी एंड, uh, मुंहफट
भाई उस बंदे के उस बंदे का गेम का तो मुझे पता नहीं, लेकिन यार जब वो रैप करने पे अपने जब वो टैलेंट पे आती है तो बंदी टैलेंटेड तो वो है।
देखो मुझे तो बहुत क्यूट भी लगती है, टैलेंटेड भी है, तो ये दो तो टिक तो हो गए मेरे लिए। उसके बाद में वो मुंहफट भी है, और मुझे मुंहफट लोग पसंद है क्योंकि मुंहफट लोगों का सीन ये होता है ना कि वो आपके मुंह पे होते हैं, एटलीस्ट आपके पीछे से कुछ नहीं बोल, बोल रहे, आपकी और उनकी वन टू वन लड़ाई हो जाएगी ना बाद में जाके। जैसे अभिषेक भी वैसे ही है, वो मुंहफट है, वो बोल देगा मुंह पे कि ये ये चीज़ है, उस चीज़ को होल्ड बैक करके नहीं बैठेगा। तो ये बेस्ट चीज़ होती है ऐसे लोगों की। इसलिए मुझे अभी तक यही दो लोग ऐसे लग रहे हैं, खानजादी और अभिषेक, जो अपना शो में मतलब रियलिटी दिखा रहे हैं।
भाई क्या कहेंगे इसके ऊपर कि कहीं ना कहीं आसिम रियाज या गौतम गुलाटी या सिद्धार्थ शुक्ला, मतलब कई सारे बहुत सारे एपिसोड देख कर गए हैं अभिषेक, क्योंकि कई सारे लोगों को ऐसा कहना है कि उनको कॉपी कर रहे हैं, उनका स्टाइल कॉपी कर रहे हैं, जिस तरीके से शर्टलेस होके वो अभिषेक घूमता है वैसे आसिम रियाज घूमा करता था, उस पर क्या कहना है आपका?
या देखो हम लोग क्या होते हैं ना, जो हम जिम जाते हैं डेली बॉडी बनाते हैं, तो हम लोग जो ये कपड़े होते हैं हज़ार पाँच सौ सौ रुपये जो भी होते हैं ना, वो उसकी उतनी वैल्यू नहीं होती जितना आपने हमने अपनी बॉडी पे लगाया होता है पैसा, जितनी मेहनत जितनी डेडिकेशन। तो जब लगाया है उतना तो दिखाएंगे ही। अब आसिम भी है, आसिम ने भी इतनी बॉडी बनाई है, वो भी अभी वर्कआउट करते हैं साथ में, जिम आते हैं मेरी, तो वो भी इतना वर्कआउट करते हैं तो ऑब्वियसली वो भी दिखाएंगे बॉडी। एंड हर एक की ना पर्सनैलिटी ना बहुत अलग अलग है। आप किसी को कॉपी ना एक दिन कर सकते हो, दो दिन कर सकते हो, आप ना पूरा तीस दिन नब्बे दिन ऐसे कॉपी नहीं कर सकते हो किसी को भी। अगर कोई एक्टिंग भी करता है ना लोग, पहले शाहरुख खान सर की या सलमान भाई की, इन सब की एक्टिंग करते हैं, तो वो एक पर्टिकुलर टाइम पे हो सकता है, आप हमेशा नहीं कर सकते हो इस चीज़ को। एंड अंदर इतना एग्जॉस्ट हो जाता है ना इंसान की ट्वेंटी फोर सेवन आप कभी एक्टिंग नहीं कर सकते हो। आप स्प्लिट्सविला रोडीज़ में एक बार को लोग थोड़ी बहुत एक्टिंग कर लेंगे क्योंकि कैमरा ट्वेंटी फोर सेवन नहीं रहता है, कैमरा चला जाता है फिर वापस आता है सुबह। बट बिग बॉस जैसे शो में जहाँ पे रात को आप सो भी रहे हो तो भी नाइट मोड पे कैमरा चल रहा है, तो आप एक्टिंग बिल्कुल नहीं कर सकते क्योंकि कहीं ना कहीं तो आपको अपने मन की सच्चाई बाहर निकालनी है।
और इतने अच्छे एक्टर्स भी नहीं, अगर इतने अच्छे एक्टर्स होते सब लोग, मतलब अंकिता, अंकिता जी की बात अलग है, वो तो खैर अलग ही लेवल पे हैं। नहीं मतलब मैं, मुझे बहुत पसंद है अंकिता जी, पर वो तो एक्टिंग में बहुत काम किया है उन्होंने, बट बाकी जितने भी लोग हैं वो सब तो नए नए हैं, अभी नया नया करियर स्टार्ट किया है, तो उनको उतनी एक्टिंग नहीं आती है कि वो इतनी ज़्यादा एक्टिंग कर सके।
क्या कहेंगे इसके ऊपर जो विकी भैया ने जो उनको एडवाइस दी है कि भाई तू थोड़ा मूव ऑन हो जा और थोड़ा ध्यान दे वाइल्ड कार्ड के ऊपर।
यार विक्की भैया से मैं बहुत तंग हूँ यार। विक्की भैया पता है कौन है? विक्की भैया शो खराब करने वाले इंसान है कि मतलब अगर दो बंदे लड़ रहे हैं ना, अगर कंटेंट मिल रहा है तो नहीं नहीं मत लड़ो। अरे भाई उनकी पर्सनैलिटी, मेरी पर्सनैलिटी, उसकी पर्सनैलिटी, हमें मेरे को इस बात पे गुस्सा आती है मैं लड़ूंगा, बट नहीं, वो सबकी पर्सनैलिटी चेंज करने पे उन्होंने कैरेक्टर्स बदल रहे हैं। मतलब बिग बॉस ने एक कैरेक्टर भेजे हैं कि ये अलग अलग कैरेक्टर चुने हैं कि अभिषेक चुना अलग कैरेक्टर, खानजादी चुनी, अनुराग चुना एक कैरेक्टर, पर वो क्या कर रहे हैं आके वो सबके कैरेक्टर्स बदल रहे हैं कि तू ऐसा मत कर, तू ऐसा कर ले, तू ऐसा। बिग बॉस परेशान है आज कि भाई मैंने तो कुछ और सोच के भेजा था, ये होने नहीं देता लड़ाई बंदा।
नहीं भाई, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि अभिषेक का ट्रस्ट भी उतना ही है विकी भैया पे जितना कि मतलब कि जितना वो आके समझाते हैं, क्योंकि पूरे घर में बाथरूम की लड़ाई के वक्त में पूरे लोग घर से पूरे बाथरूम के बाहर थे, लेकिन अभिषेक ने वहाँ पे विकी भैया को रोका, विकी विकी भाई तुम इधर ही रहो, हमारी बात हो रही है यहाँ पर।
देखो क्या होता है
भाई सीरियसली तो लेता है वो विकी भैया की बात।
अभी, क्या है ना कि अभी शो में जो अंदर लोग हैं ना उनको पता नहीं कि बाहर क्या चल रहा है।
सही बात है, बाहर देख क्या रहे हैं।
अभी अभिषेक को सिर्फ ये पता है कि विक्की भैया और अभिषेक क्या बात कर रहे हैं आपस में। विक्की भैया जाके और कितने लोगों से सेम सेम बात कर रहे हैं वो नहीं पता ना अभिषेक को। तो अभिषेक तो अभी ये मान रहा है कि हाँ भाई विक्की भैया तो मेरे साथ है, बट विक्की भैया सबके साथ हैं। और सबसे मुझे ये लग रहा है कि विक्की भैया टॉप फाइव में पहुंच भी गए ना अगर, तो भी विक्की भैया ना एक अच्छे इंसान बन के बाहर नहीं निकलेंगे, क्योंकि सबसे पहले आपको बनना पड़ेगा हस्बैंड, क्योंकि आप एक वाइफ के साथ आए हो पहले, आप हस्बैंड वाइफ आए हो, आप एक उन, अगर आप हस्बैंड सबसे अच्छे बन पाओगे ना पहले, तो फिर आप सबके दोस्त बन सकते हो। बट जो रिलेशन के साथ आप आए हो, अगर आप उसको ही प्रूव नहीं कर पाओगे बाहर, तो बाकियों का दोस्त बन के कोई फ़ायदा नहीं है।
बट लेकिन भाई उन्होंने ये भी अपनी वाइफ से उन्होंने कहा है, अंकिता से बोला है कि अगर हमें बातें करनी होती तो हम घर पे बैठ के करते, हम यहाँ पे शो पर आए हैं, शो पे हमें ध्यान देना चाहिए। उस पर क्या कहना है आपका?
नहीं बिल्कुल शो पे आए हैं, शो पे ध्यान देना चाहिए, बट क्या होता है ना,
लेकिन अंकिता की शिकायतें एकदम अलग हैं, वो कहते हैं कि तुम सबको टाइम दे रहे हो तो मुझे टाइम नहीं दे रहे हो।
बिल्कुल सही बोलती है अंकिता, बिल्कुल सही बोला है। अगर मैं भी होता अ, अंकिता की जगह होता या फिर कहीं भी होता तो मैं भी यही चीज़ बोलता, क्योंकि अगर मैं आया हूँ और मैं एक शो में गया हूँ जहाँ पे मैं किसी से बात नहीं कर सकता हूँ, और अंकिता जिस लेवल पे हैं वहाँ पे वो हर इंसान से उतने क्लोजली जाके बात नहीं कर सकती हैं, क्योंकि उनको अपना एक वो मेंटेन भी करना पड़ेगा। वो जाके नया नया किसी इंसान से आके जो नया नया आया उससे जाके अपने मन की बातें शेयर नहीं करेंगी। उनको अगर गुस्सा आ रहा है विक्की भैया पे तो विक्की से ही जाके बात करेंगे, विक्की मुझे ऐसा लग रहा है, मुझे बात करनी है तुमसे, तुम्हारे बारे में ये इंसान पीछे से गलत बोल रहा है, मुझे नहीं सुना जा रहा है, एंड मैं उससे नहीं लड़ सकती हूँ क्योंकि वो उसका वो लेवल नहीं है जिससे मैं जाके लड़ूँ। अब ये बातें अंकिता किसको बोले? बोलेगी तो विक्की को ही, और विक्की वहाँ पे होता नहीं है सुनने के लिए।
अगर अंकिता रो रही है तो उस टाइम पे विक्की उस पर और चिल्ला रहा है, जो कि दिखाता है कि मतलब विक्की अंदर से और फ्रस्ट्रेट हो रहा है कि ये मुझे बोल कैसे रही है। तो ये डोमिनेटिंग मेल दिखा रहा है कि डोमिनेट करना चाह रहा है अपनी वाइफ के ऊपर, जो कि बहुत गलत है। उस टाइम अगर मुझे लग भी रहा है ना, मेरी ऐसी पर्सनैलिटी कि मुझे लग भी रहा है कि मेरी जो गर्लफ्रेंड है या जो मेरी वाइफ होगी वो अगर ऐसी स्टेट में है जहाँ पे उसको लग रहा है मैं गलत हूँ बट मुझे पता है वही गलत है, तो पहले मैं उसको हक करूँगा, उसको चुप कराऊंगा, फिर मैं उसको समझाऊंगा प्यार से कि ऐसी ऐसी चीज़ें सुनूंगा उसको, क्योंकि सुनना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जब आप सुन लेते हो ना किसी इंसान को तो उसको लगता है कि यार मैंने बोला, इसने मेरी बात सुन ली, एंड एक बार जब बात सुन ली है तो उसके बाद अगर मैं कुछ समझाऊंगा तो वो समझेगी भी। जब तक आप किसी की सुनोगे ही नहीं तब तक तो कोई फ़ायदा ही नहीं है ना, उसको लगेगा कि भाई मेरा हमेशा बात को काट रहा है।
बट जो हाल ही में जो ऐश्वर्या और विक्की की जो लड़ाई हुई है वो देखने के बाद में आपको क्या लगा?
ऐश्वर्या और विक्की के ऐश्वर्या, ऐश्वर्या का साथ भी सेम सीन हो रहा है कि नील बार बार चुप करवा देता है, बट ऐश्वर्या अगर ऐसी पर्सनैलिटी, मुझे ऐसा लगता है अगर नील ऐश्वर्या से पहले बाहर हो जाते हैं इन केस,
तो उनका गेम ज़्यादा इंप्रूव हो सकता है।
तो उनका गेम ज़्यादा इंप्रूव होगा ऐश्वर्या, क्योंकि ऐश्वर्या के अंदर काफ़ी कुछ है जो कि वो बहुत चंचल भी हैं, बहुत ज़्यादा इम्पल्सिव भी हैं चीज़ को लेके, और उनकी बात में भी दम होता है जो वो बोलती हैं। तो मुझे लगता है कि अगर ऐश्वर्या आगे जाएंगी नील से ज़्यादा तो फिर ऐश्वर्या टॉप फाइव तक पहुंच सकती है, बट अगर ऐसा हो गया गलती से कि नील रह गए या दोनों साथ में निकल गए तो अलग बात है।
बट लेकिन ये कहीं ना कहीं ऐसा ही लग रहा है कि कपल्स के चक्कर में ये दो सब जितने भी कपल्स हैं कुछ उनके गेम निकल के सामने नहीं आ पा रहे हैं। मतलब ये इंडिविजुअल पर्सनैलिटीज़ बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। मैं चाहे अंकिता की बात कहूँ, चाहे विकी की बात कहूँ, इवन चाहे नील की बात करूँ या ऐश्वर्या की बात करूँ या ईशा को ले लो आप, ये सारे अपने आप में इंडिविजुअली बहुत अच्छे प्लेयर्स हैं, लेकिन ये कपल्स के चक्कर में खुल नहीं पा रहे हैं क्योंकि एक बढ़ता है तो एक उसको रोकता है।
ये ना बहुत ज़्यादा है और ये सीज़न में ये चीज़ चलेगी, इसको आप चेंज नहीं कर सकते हैं, क्योंकि क्या होगा ना, उनका वो रिलेशन ऐसा रिलेशन नहीं कि बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड है, वो शादी हो चुकी है उनकी, उनको पूरी ज़िंदगी साथ निभाना है। एंड वहाँ पे ना जहाँ पे शादी हो जाती है ना, वहाँ पे बहुत ज़्यादा एडजस्टमेंट भी करना पड़ता है। एंड अंकिता जी कितनी भी अच्छी हैं, कितनी भी एज ए इंडिविजुअल स्ट्रांग हैं, बट then मुझे ऐसा लगता है कि अंकिता जी जब तक बिग बॉस में रहेंगी ना वो दबती ही रहेंगी विक्की जी से, क्योंकि विक्की जी कंट्रोल करेंगे, उनको पता है कि उनको बाहर जाके रिलेशन को तोड़ना नहीं है, उनको इस रिलेशन को बाहर लेकर जाना है साथ में। एंड इस वजह से ये चीज़ें हो रही हैं। जब तक एक कपल में से एक इंसान बाहर नहीं निकलेगा ना, तब तक शो में वो मसाला आ नहीं पाएगा।
मुनावर पर क्या कहना है भाई आपका?
यार मुनावर से मैं मिला हूँ एक दो बार, एंड मुनावर से मुझे मेरी बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस थी हाई, क्योंकि मुनावर
लेकिन इन दोनों आपको ऐसा नहीं लगता है कि उनका गेम थोड़ा सा वीक हो गया है, थोड़ा सा वो गेम उनका वो दिखाई नहीं दे रहा है जो स्टार्टिंग में जो मुनावर के अंदर जो हमें एनर्जी देखने को मिली थी?
नहीं, मुझे वही, मैं वही बोल रहा था कि मुझे एक्सपेक्टेशन बहुत ज़्यादा थी। <clears throat> और होता क्या है ना कि मुनावर ऐसा नहीं कि मुनावर ज़ीरो पे चल रहा है, मुनावर कर रहा है। अब मैं बात करूँ अगर अरुण, अरुण जी की या फिर अ, सनी की, तो ये, ये ज़ीरो पे चल रहे हैं अभी। मुनावर ज़ीरो पे नहीं चल रहा, बट मुनावर का सीन ये है कि मुनावर, मुनावर अगर हंड्रेड में से एट्टी पे भी चल रहा है ना, तो लोगों की एक्सपेक्टेशन उसे हंड्रेड में से टू हंड्रेड की है, क्योंकि उसने ऑलरेडी लाइफ में शो की शो से ज़्यादा उसने लाइफ में इतने ज़्यादा एक्सपीरियंसेस लिए हैं ना, जो कि बहुत लोगों ने लिए नहीं है।
सही बात है। एक शो, एक शो किया।
शादी हो चुकी, शादी हो गई, डिवोर्स हो गया, बच्चा है जो साथ में रहता है, एक गर्लफ्रेंड है बाहर, एक शो कर लिया है पूरा इतना बड़ा, रैप करते हैं, स्टैंड अप कॉमेडी करते हैं, इतना टैलेंट, इतना शायरी करते हैं, इतना सब कुछ होने के बाद में अगर आप शो में उतना एड ऑन नहीं दे पा रहे हो ना, मतलब अगर विराट कोहली और रोहित शर्मा टीम में है तो उनसे एक्सपेक्टेशन तो उतनी ज़्यादा होगी ना। फिर आप ये नहीं कह सकते कि मतलब कोई और अंडर नाइनटीन का या कोई और मतलब नॉर्मल सा क्रिकेटर जाके जो अ, नहीं खेल रहा है कुछ भी, वो ज़्यादा रन मार दे, तो वो उस लेवल पे आप नहीं रह सकते हो। आपको फिर विराट कोहली अगर समझ के भेजा है तो आपको विराट की तरह खेलना भी पड़ेगा।
और भाई जो यूट्यूबर्स जो घर में हैं उनके ऊपर क्या कहना है आपका?
यार वो तो क्यों है पता नहीं क्यों, मतलब मुझे ऐसा लगता है कि बिग बॉस ना हमेशा तीन चार कंटेस्टेंट्स के मामले में ना गलती कर देता है कि वो सोच के भेजता कुछ और है, बट अंदर जाके ना सब फुस हो जाते हैं। तो इस बार I think Elvish की वजह से उन्होंने इस बार और तीन चार यूट्यूबर्स को भेजा, जो
बट लेकिन आपको ऐसा नहीं लगता कि जो जो ग्राफ जो बिग बॉस का सेट किया हुआ है यूट्यूबर्स ने, लाइक अभिषेक हो गया और एलविश हो गए, जो उन्होंने सेट किया है वो कहीं ना कहीं थोड़ा ड्रॉप होता हुआ नजर आ रहा है यहाँ पर?
मतलब ड्रॉप हो चुका है, क्योंकि ऐसा मुझे लगता है कि सनी और अरुण तो बिल्कुल वो शादी के फूफा होते हैं ना कि नमक कम क्यों है, नमक ज़्यादा चाहिए, चीनी क्यों नहीं है, तू सोया क्यों, तू कम क्यों सोया, मैं तब सोया था, उनकी बात ही यही होती है।
मैं मैं, मैं रिसेंटली मैं आ, कुछ क्लिप्स देख रहा था वो जो वायरल हो रहे थे। वहाँ पे क्या होता है कि समर्थ बैठा हुआ है, वहाँ पे कुछ बात कर रहा है, कुछ अपनी सीरियस बातें कर रहा है, और वहाँ पे अरुण उससे बोलता है, बोलता है यार तो चावल थोड़े कड़क हैं, <laughs> इसमें नमक नहीं। वो देखा आपने वाला क्लिप?
देखो ये चीज़ें भी अच्छी हैं, मैं ये नहीं कह रहा हूँ ये बुरी हैं, बट ये चीज़ें हो तो मतलब अगर आप मजाकिया हो, आपको लग रहा है कि ये इंसान जो है ये इंसान एवी है, ठीक है, ये फुद्दू है, इसकी बस की कुछ नहीं है और ये फालतू का ओवर एक्टिंग कर रहा है, ठीक है, और आप वो ब्रेक करने के लिए ना उसके मज़े लो, बट आप वो मज़े तो लो, आप वो मज़े ले रहे हो आठ दिन में एक बार, फिर आप दिख ही नहीं रहे हो, फिर आप बोल रहे हो कि हम दिख नहीं रहे हैं, हमें बिग बॉस बात नहीं कर रहा है, सलमान भाई हम पे ध्यान नहीं दे रहे हैं, फिर क्या फ़ायदा। तो मतलब बिग बॉस तो उल्टा चाह रहा है, बिग बॉस ये नॉमिनेशन और ये सब चीज़ें क्यों रखता है, ताकि इंसान आए, आके बोले कि मैं इसको इसलिए नॉमिनेट कर रहा हूँ, और फिर उसके पास मुद्दा मिले उसको लड़ने का। तो वो बैक टू बैक वो दिए जा रहा है, दिए जा रहे हैं, दिए जा रहे हैं बिग बॉस, बट स्टिल ये ले ही नहीं पा रहे हैं।
जो मुनारा मतलब मनारा एंड मुनावर, इनको लेकर जो हैशटैग बना हुआ है उस पर क्या कहेंगे आप? रियल लग रहा है, फेक लग रहा है, या सिर्फ गेम के लिए लग रहा है, या कौन किसके आगे पीछे लग रहा है यहाँ पर? कुछ बॉन्ड बनता हुआ नजर आ रहा है आपको वहाँ पर?
आ, देखो क्या है ना कि मुनावर तो बहुत ज़्यादा ना दिमाग से चलने की कोशिश कर रहा है अभी। मुनावर ये सोच रहा है क्योंकि ऑलरेडी वो एक रियलिटी शो करके आ चुका है, तो उतना ज़्यादा कंटेंट नहीं है उसके पास अभी देने के लिए, उसके पास बहुत ही कुछ कुछ ही है।
क्योंकि ऑलरेडी सेम चीज़ वो फॉलो नहीं कर सकता है। तो उसको लग रहा है कि जब तक कुछ है नहीं तब तक आ, मैं ये मुनारा वाला चीज़ है जिसके अंदर वो ऑब्वियसली कभी भी मुनारा के साथ में आपको वैसे as a love angle create नहीं करेगा वो। एंड uh, मुनारा को उसने बैठ के अभी बताया था दो दिन, मनारा को दो तीन दिन पहले ही बताया था कि वो उसकी शादी हो गई थी, डिवोर्स हो गया एंड उसका बच्चा है, जिससे मनारा के तो तोते उड़ गए। <laughs> मतलब उसको लगा यार मैं तो कुछ और सोच रही थी और यहाँ तो कुछ और निकला। तो वो सब चीज़
लेकिन आपको लगा कि मनारा के मन में कुछ है मुनावर के लिए? लगता है लगता है ऐसे देखकर व्यूअर्स के पॉइंट ऑफ व्यू से क्या लगता है?
आ जाता है, आ जाता है। अभी हो सकता है लोग बोले कि फॉर द गेम कर रहे हैं, फॉर द शो कर रहे हैं, बट आ जाता है क्योंकि जब आप एक शो के अंदर होते हो,
लेकिन ये बात तो एक दोनों ने क्लियर कर दी है यार कि मैं हम दोनों एक दूसरे का एक वो दायरा हम लोग मेंटेन करेंगे, वो एक दूसरे को हम उस तरीके से नहीं देखते हैं और वो सारी चीज़ें नहीं करते हैं। वो बात मुनावर ने भी बोली हुई है और कहीं ना कहीं ऐसे मुना, मनारा ने भी कहीं ना कहीं बोली हुई है ये सारी बातें। बट लेकिन देखने में भाई क्या लगता है देखने में?
देखो मुन देखो देखने में यही लगता है, मुझे पता है मुनावर तो नहीं करेगा, मुनावर के मन में नहीं आएगा, क्योंकि मुनावर बहुत एक्सपीरियंस इंसान है, बहुत कुछ देखा है उसने लाइफ में, वो ऐसे इतनी जल्दी मेल्ट नहीं होगा। हाँ, मनारा के मन में वो सॉफ्ट कॉर्नर आ सकता है हंड्रेड परसेंट मुनावर के लिए, बट then मुनावर उसमें भी बहुत ज़्यादा टैलेंटेड है। मुनावर ज़्यादा भी उसको इम्पोर्टेंस नहीं देखता है। जब उसको लगता है कि ना मनारा अब मेरे ज़्यादा ही मेरे को ले रही है या मेरे पास बैठना है कुछ कोशिश कर रही है, तो कहीं और किसी और से बात कर ले जाता है, खानजादी से बात कर लेता है, तो वहाँ पे वो बहुत स्मार्ट है, वहाँ पे वो सही गेम खेल रहा है। तो ये सब चीज़ें दिखती हैं, हम ऑडियंस को सब पता चलता है कि यार क्या चल रहा है। बट चलो ठीक है, देखते हैं आगे क्या होता है।
इन दिनों की बात मैं कहूँ तो क्या लगता है आपको टॉप फाइव किसको देखते हैं आप? और टॉप कुछ फाइव ऐसे, टॉप फाइव तो नहीं कहूँगा, कुछ ऐसे पांच लोग जिनको गेम गेम में जिनका होना ना होना बेकार है, कोई शो के अंदर कोई इनपुट ही नहीं है, ना रिएक्ट कर रहे हैं ना बात कर रहे हैं, और जो भी आप कहना चाहेंगे।
uh, तो टॉप फाइव में मैं देखता हूँ अभिषेक को, खानजादी को, uh, विक्की जी को भी देखता हूँ मैं, अंकिता जी को देखता हूँ नो डाउट, एंड मुनावर को देखता हूँ मैं।
और बाकी सारे जो हैं?
बाकी सारे में से मुझको uh, एक तो वो uh, क्या नाम था वो जर्नलिस्ट हैं जो जिग्ना, हाँ जिग्ना जी, जिग्ना जी दिखती नहीं है उतनी ज़्यादा, ठीक है, मतलब एज अ पर्सन वो अच्छी हैं वो सब चीज़ें, बट शो में ऐड ऑन नहीं कर पा रही है।
जिग्ना बोरा,
और उनके साथ में तो उनका नाम भी याद नहीं है मुझे <laughs> तो उनके साथ में एक और है, उनका भी नाम मुझे याद नहीं है।
रिंकू।
हाँ रिंकू जी, वो भी नहीं कर पा रही हैं उतना ज़्यादा ऐड ऑन। और वो इटालियन भाई हमारे आ, <laughs> वो भी ऐसा कुछ ज़्यादा ऐड ऑन कर नहीं पा रहे बिकॉज ऑफ कम्युनिकेशन गैप की वजह से भी वो चीज़ें हैं। ये तीन और
भाई नाविद को लेकिन क्रश आ गया आपके दोस्त के ऊपर, दोस्त के ऊपर।
यार अब वो तो वो तो एम ही है यार, वो तो मतलब शो में ना ऐसे ही कुछ भी चलता रहेगा।
और कहीं ना कहीं इन दोनों अभिषेक भी काफ़ी फ्लर्ट करते हुए नजर आ रहे हैं उनके साथ में।
अभिषेक, अभिषेक ना थोड़ा सा, थोड़ा सा फोबिक भी है, <laughs> थोड़ा सा डर जाएगा वो, ऐसे, ऐसी, ऐसी बात नहीं है, मतलब हमारा ना नॉर्थ के लोग ना थोड़े होते हैं ऐसे।
भाई मैं देख रहा था कहीं कुछ, कुछ वेबसाइट्स पर और कुछ यूट्यूब पे चैनल्स पे उनके पोल चल रहे हैं कि किनको डेट करना चाहिए।
<laughs> नहीं नहीं नहीं, मतलब मुझे लगता है कि अभिषेक को अभी तो किसी को डेट नहीं करना चाहिए, क्योंकि खानजादी का तो इंतजार मैं कर रहा हूँ। <laughs> तो अभी तो वो ऐसे ही अपना सिंगल गेम खेल के जीत के आ जाए।
तो मतलब ये बात ज़रूर होने वाली है, अभिषेक खानजादी से मिलवा दे यार।
हाँ मतलब मैं कहूँगा कि ट्रॉफी तू रख ले, खानजादी से मैं मिल लेता हूँ, मैं बात कर लेता हूँ।
चलो भाई, जाते जाते जो भी कहना चाहो आप अभिषेक के ऑडियंस से, जो अभिषेक के फैंस हैं, क्योंकि उनको आप सपोर्ट कर रहे हो, बैक टू बैक इंटरव्यूज दे रहे हो भाई आप उनके लिए, जिस तरीके से आप सपोर्ट कर रहे हो, मैं तो ये कहूँगा भाई कि ऐसे दोस्त सबको मिलना चाहिए लाइफ में।
यार देखो, मैं ना एक, मैं बहुत ही ओपनली बात बोलता हूँ कि आजकल ना लोग lack of a better word वो चाटना चलता रहता है सबका, पीछे घूमना, ये करना वो करना। मैं ना कभी भी किसी का मैं लाइफ में ऐसा कभी किया ही नहीं है कि मैं कर ही नहीं सकता। मेरे लिए ये है कि मेरे जो भाई है ना मेरा, वो है, चाहे वो यहाँ इस लेवल पे हो चाहे वो उस लेवल पे, मुझे उस बात से फ़र्क नहीं पड़ता है। मैं हमेशा अपना हंड्रेड परसेंट सपोर्ट करता हूँ। गलत होगा तो दुनिया के सामने जाके बुराई नहीं करूँगा, उसको अकेले में बताऊँगा कि भाई तू यहाँ यहाँ गलत था, ये ठीक कर ले। दुनिया में हमेशा उसके लिए खड़ा रहूँगा, चाहे एंड तक चाहे कुछ भी हो जाए। तो इसलिए मैं अभिषेक के लिए हूँ, और जब तक वो जीत कर बाहर ट्रॉफी लेकर नहीं आ जाता है तब तक, तब तक क्या बाद में भी खड़ा ही रहूँगा वैसे तो, बट, uh, पूरा सपोर्ट है उसको। एंड जो भी उसको सपोर्ट कर रहे हैं, एंड जब भी कभी वो अगर आता है, uh, एलिमिनेशन में, उसके लिए वोट अपील की बात होती है, सबसे पहले मैं ही करूँगा। सब बहुत सारे वोट करना एंड जितना हो सके उसको प्यार देना। और बिल्कुल रियल बंदा है, और बिल्कुल ऐसा लगता है कि मतलब बिल्कुल आपके बीच में से उठकर आया हुआ बंदा है, जो बिल्कुल ज़ीरो से स्टार्ट करके, ज़ीरो से बिल्कुल, अ, छोटे घर में रह के, अ, दो दो तीन तीन रोटियां ऐसे क-, नाप नाप के खा के उन लोगों में से बन के आया कि मतलब उतने पैसे होते थे हमारे पास। एंड, अ, तो बहुत सपोर्ट करो, एंड अपने में से कोई जीतेगा ना अगर, तो उसका मज़ा कुछ और ही होता है।
Thank you so much Kashish, हमें बहुत अच्छा लगा यार आपसे बात कर कर, and thank you यार, एंड आई होप यार अभिषेक भी बहुत अच्छा करें गेम के अंदर और ट्रॉफी घर पर आए।
Thank you, thank you so much. बिल्कुल जीत के आएगा हंड्रेड परसेंट।
<laughs>
पहली फोटो मैं ही डालूंगा ट्रॉफी के साथ।